हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका KD LEARNING HUB पे। सो, ये बेसिकली community engagement की फ़ाइल है, ठीक है, community engagement की फ़ाइल है जो कि B Ed third semester Lucknow university और बी एड फर्स्ट सेमेस्टर दोनों में ही यूज़ होता है, ठीक है। बी एड फर्स्ट में और थर्ड में दोनों ही सेमेस्टर में community engagement की फ़ाइल बनती है, ठीक है। तो मैं आपको पूरा बता रही हूँ कि क्या क्या कैसे कैसे बनाना है, क्या क्या लिखना है आप लोगों को, ठीक है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने इंडेक्स पेज दिया है, मतलब कि आप इंडेक्स तो बनाओगे ही जो भी आप लिखते हो, आ, तो इंडेक्स में आपको मैं कुछ बता नहीं रही हूँ क्योंकि मैंने अपने अकॉर्डिंग किया हुआ है। सबसे पहले बात किया जाए तो एक्नॉलेजमेंट से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप एक्नॉलेजमेंट लिखोगे जिसमें बेसिकली आप अपने प्रिंसिपल और अपनी टीचर का को thank बोलोगे और अपने टॉपिक के बारे में बताओगे कि मैंने मतलब मैंने कहाँ से रिसर्च किया है या फिर आ, आ, मेरे फ्रेंड्स ने हेल्प किया, जिसने जिसने भी हेल्प किया बेसिकली आप उसको thank you बोलोगे, ठीक है। इसके बाद आते हैं सबसे पहली बात पे थ्योरेटिकल एस्पेक्ट पे। दो पार्ट में लिखते हैं हम फाइल्स को, एक तो थ्योरेटिकल एस्पेक्ट होता है, दूसरा होता है प्रैक्टिकल एस्पेक्ट, ठीक है। सबसे पहले हम थ्योरेटिकल एस्पेक्ट लिखेंगे, मतलब थ्योरेटिक थ्योरेटिकली है क्या चीज़, ठीक है। तो community की मीनिंग बताएंगे आप, ठीक है। उसके बाद आ, आ, आप क्या करोगे community के बारे में, जैसे कि मान लो किसी ने अगर कुछ बोला है तो आप उसको लिख सकते हो, वो आपके ऊपर है, अप टू you, ठीक है। फिर उसके बाद जो सेकंड हेडिंग है आपकी टाइप्स ऑफ community. तो community बेसिकली तीन बेसिस पे हम डिवाइड कर सकते हैं, लोकेशन बेसिस पे, ठीक है, आइडेंटिटी बेसिस पे, ठीक है, ऑर्गेनाइजेशनल बेसिस पे, ठीक है। तो इन तीनों बेसिस पे आप community की क्या बता लिया आपने, टाइप्स ऑफ community, ठीक है। फिर नेक्स्ट चलते हैं, इसके बाद हम देखेंगे इंपॉर्टेंस ऑफ community, community की क्या इंपॉर्टेंस है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे किसी का कोट लिखा है, ठीक है, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट था तो मैंने इसलिए इसको डाल दिया था, ठीक है। और उसके बाद मैंने पॉइंट वाइज बहुत सारे इंपॉर्टेंस लिखे हैं community के बारे में, ठीक है, जिसको आप लिख सकते हो। इसके बाद हम देखेंगे प्रोजेक्टेड community रिलेशंस, मतलब एक्चुअली में जो community का रिलेशन है हमसे वो कैसा है, ठीक है, हमें कैसा करना चाहिए, क्या हमारे बीच और कभी किसी community के बीच क्या रिलेशन होना चाहिए, तो उसको मैंने एक चार्ट के थ्रू समझाया है, ठीक है। आ, ये है बेसिकली रिलेशंस को मैंने चार्ट के थ्रू एक्सप्लेन किया हुआ है। उसके बाद देखा जाए, सॉरी फॉर that, इस पेज को हटा दीजिएगा। एम्स क्या है, आ, किसी भी community का एम्स क्या है, फिर हमें क्या मिल रहा है या फिर उनको क्या मिल रहा है, हमारा पर्पस क्या है community engagement programs करने का, ठीक है। तो हम इनके बहुत सारे गेम्स लिखे हैं कि हम क्या क्या बताएंगे उनको, हमारे क्या क्या एम्स रहेंगे, ठीक है। इसके बाद मैंने ऑब्जेक्टिव्स लिखे हैं, ऑब्जेक्टिव्स ऑफ community ऑर्गेनाइजेशन, हम जो भी community ऑर्गेनाइजेशन कर रहे हैं उसके क्या क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं, ठीक है। तो इसको भी मैंने एक फ्लो चार्ट के थ्रू एक्सप्लेन करने की कोशिश करी है, ठीक है।
आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। इसके बाद फीचर्स ऑफ community ऑर्गेनाइजेशन क्या क्या होता है, क्या क्या फीचर्स को आप ध्यान में रखते हो जब भी आप community, किसी community में जाते हो, अ, कुछ भी एंगेजमेंट के थ्रू, तो आप क्या क्या चीज़ें दिमाग में रखते हो। जैसे न्यूट्रलिटी हो गई, नेचुरलिटी हो गई, ग्रुप पीपल हो गया, लाइकनेस हो गई, लोकेलिटी डिसाइड करते हो आप, ठीक है, पर्टिकुलर नेम डिसाइड कर होता है, ठीक है, ये सारे फीचर्स होते हैं। इसके बाद हम जाएंगे प्रैक्टिकल एस्पेक्ट पे कि एक्चुअली में community का प्रैक्टिकल एस्पेक्ट क्या है। तो बेसिकली जो प्रैक्टिकल एस्पेक्ट होता है वो होता है कि आपने community जो विजिट की है, ठीक है ना, किसी community को विजिट की है तो कितने डेज़ में की है, आपका प्लान क्या था, आपने क्या क्या सिखाया है उनको, या फिर किस किस चीज़ों के बारे में आपने उनको अवेयर कराया है, ठीक है। तो प्रैक्टिकल एस्पेक्ट में सबसे पहले तो आप लिखोगे अपनी, अपनी पूरी कहानी कि आप हो कौन। तो आप एज ए प्यूपल टीचर जाते हो तो अपना नाम प्यूपल टीचर में लिखोगे, ठीक है। उसके बाद class, semester, session, name of community लिखोगे कि आपने कहाँ पे वो community, किस community को आपने एग्जामिन किया या फिर किस community के पास आप गए थे इन सब चीज़ों को एक्सप्लेन करने। एरिया आपने कौन सा सिलेक्ट किया है, आपने कितने दिन का काम किया है, डे वाइज आप लिख दोगे जितने दिन भी आपने काम किया होगा, ठीक है। उसके बाद सबसे पहले आप किसी भी community में या फिर किसी को भी कुछ भी सिखाओगे तो आपके पास एक प्लानिंग होनी चाहिए। तो आप प्लानिंग स्कीम आप अपना डालोगे कि आप पाँच दिन में क्या क्या करने वाले हो। जैसे कि फर्स्ट डे मैंने ट्रैफिक रूल्स के बारे में बताया, सेकेंड डे हेल्थ के रिलेटेड अवेयरनेस दी, थर्ड डे एजुकेशन के बारे में बताया, फोर्थ डे क्लीनलीनेस अवेयरनेस बताया उनको, और फिफ्थ डे वुमेन हेल्थ को प्रायोरिटी दी थी हम लोगों ने, ठीक है। उसके बाद क्या करोगे आप हर एक डे का थोड़ा थोड़ा लिखोगे कि आपने क्या क्या किया। तो डे वन पे जैसे कि मैंने ट्रैफिक रूल के बारे में बताया तो मैं उनको ट्रैफिक रूल के बारे में बताई, तो मैंने उसके बारे में लिखा है कि फर्स्ट डे मैंने कैसे कैसे तीनों लाइन, जो थ्री लाइट्स होती हैं ट्रैफिक लाइट्स, उसके बारे में बताया, बहुत सारे रूल्स के बारे में बताया, जो मोटर व्हीकल अमेंडमेंट बिल आया था उसके बारे में बताया कि किस चीज़ आप नहीं पहन के जाते हो तो आपको चालान कट सकती है, और कुछ डायरेक्शंस के बारे में मैंने एक्सप्लेन किया। सेकेंड डे बेसिकली हेल्थ के लिए बताया था, तो हमने बेसिकली बैलेंस डाइट, और अगर आप बैलेंस डाइट नहीं लेते हो तो आपको कौन कौन सी डिजीज़ हो सकती हैं उसके बारे में बताया था, ठीक है। तो मैंने उसको यहाँ पे एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है। बहुत लॉन्ग लिखने की ज़रूरत नहीं है, शॉर्ट में आप लिख सकते हो आपने जो भी बताया हो। थर्ड डे बेसिकली एजुकेशन के बारे में बताया था, तो मैंने उनको बस यही बताया था कि आप कहाँ पे जाके अपनी फर्दर एजुकेशन कर सकते हो, या फिर जो बच्चे हैं जिनको इनरोल कराना है किस किस स्कूल में बिना एजुके बिना फ़ी के एजुकेशन एजुकेशन मिलते हैं, ठीक है। ऐसे जो भी गवर्नमेंट की क्या क्या पॉलिसीज है चौदह ईयर के बच्चों को फ्री एजुकेशन देने की, उन सबसे रिलेटेड मैंने उनको एक्सप्लेन किया। फोर्थ डे था जिसमें हमने बेसिकली क्लीनलीनेस के ऊपर बताया कि सफाई कितनी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, अगर सफाई नहीं होती है तो क्या क्या डिजीज़ हो सकती हैं आपको, जैसे बेसिकली जो वाटर बॉर्न डिजीज़ या फिर टच से कोई या फिर स्किन टच से कोई इन्फेक्शन फैलता है, तो उसके बारे में मैंने उसको उनको एक्सप्लेन किया बेसिकली, ठीक है। जैसे मॉस्किटो काटने से क्या होता है, अगर आपके आसपास बहुत ज़्यादा गंदगी है तो मच्छर पनपेंगे जिनसे बहुत सारी डिजीज़ हो सकती हैं, ठीक है। जो फिफ्थ डे था वो बेसिकली वुमेन हेल्थ पे हमने ऑर्गेनाइज किया था, ठीक है। हमने बेसिकली हेल्दी और अनहेल्दी वुमेन के बारे में बताया कि जनरली आपको पता नहीं होता है, सामने से देखने से नहीं लगता है, लेकिन वुमेंस में एनीमिक होती हैं, आयरन की कमी होती है, फॉलिक एसिड की कमी होती है, ठीक है। उनकी हाइजीन्स के बारे में बताया कि पैड्स का कैसे, सैनिटरी पैड्स का कैसे यूज़ करना होता है, कैसे उसको डिस्कार्ड करना होता है, ठीक है। साथ ही साथ जो प्रेग्नेंट वुमेंस होती हैं उनके बारे में बताया था, उनको उनको न्यूट्रिशन के बारे में बताया और साथ ही साथ जो दो चाइल्ड होता है वुमेंस के, दो जो बच्चे होते हैं उनके बीच में कितना गैप होना चाहिए, वो वुमेन हेल्थ के लिए कितना इंपॉर्टेंट है, ये सारी चीज़ें हमने एक्सप्लेन करी थी, उसी को हमने डिटेल में लिखा हुआ है। उसके बाद आप कंक्लूजन लिखोगे, ठीक है, कि आपने क्या देखा क्या किया, समराइज करके बेसिकली लिखते हो आप, ठीक है। उसके बाद आप सजेशंस लिखते हो, आप क्या क्या सजेस्ट कर सकते हो, जैसे कि वहाँ पे डिस्टेंस के बारे में बताया, हाइजीन के बारे में और अच्छे से सैनिटाइजेशन हो सकती है उस प्लेस पे, पार्किंग फैसिलिटीज़ वहाँ पे हो सकती है, ऐसे करके बहुत सारे आप सजेशंस अपने दे सकते हो। फिर लास्ट में बिब्लियोग्राफी आपने कहाँ कहाँ से ली थी, तो मैंने जिस जिस प्लेसेस से कलेक्ट किया था डाटा वो मैंने एक्सप्लेन किया था, ठीक है। सो और एंड में आप जो भी community engagement करने चाहते हो उसमें जो भी आपने पिक्चर्स क्लिक करवाई होंगी उसकी पिक्चर गैलरी बनाओगे, जो मैंने अभी चिपकाई नहीं है, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा community engagement file कैसे बनानी है, क्या क्या चीज़ें रहेंगी और किस किस चीज़ों को ध्यान में रखना है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू. चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।